स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel RC LLB में। दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी के लिए मैं एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूँ कि IPC SECTION 23 क्या है या इसमें क्या प्रावधान दिया गया है। दोस्तों, अन्य वीडियोस में हमने आपको आईपीसी की काफ़ी सारी धाराओं के बारे में पहले से ही बताया है। यदि आप उनको समझना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। और दोस्तों, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देखिए, IPC SECTION 23 में विस्तार रूप से रॉन्गफुल GAIN और रॉन्गफुल LOSS यानी कि गलत तरीके से लाभ और गलत तरीके से हानि के बारे में बताया गया है। तो आज की वीडियो में बहुत ही स्पष्ट रूप से इन दोनों को हम समझने वाले हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं रॉन्गफुल GAIN के बारे में। देखिए, जब कोई व्यक्ति गैर कानूनी तरीके से किसी प्रॉपर्टी को ले लेता है जिसका वह लीगली रूप से तो ना तो मालिक है और ना ही उसका प्रॉपर्टी पर कोई कानूनी तौर पर उसका हक नहीं है। देखिए, यहाँ पर प्रॉपर्टी कोई भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि ज़मीन ही हो या ज़्यादा ज़मीन हो या कुछ ज़मीन हो, कुछ भी हो सकता है, जैसे कि सोना, चांदी, पैसा, मोबाइल फ़ोन, कोई भी सामान इत्यादि, किसी भी तरीके की कोई प्रॉपर्टीज हो सकती है। तो कोई व्यक्ति लीगली रूप से उसका हकदार भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसको गैरकानूनी तरीके से कब्जे में ले लेता है, तो उसको रॉन्गफुल GAIN यानी कि गलत तरीके से प्राप्त लाभ कहा जाएगा। दोस्तों, उदाहरण के तौर पर समझें, जैसे किसी व्यक्ति का खेत है और वह उसका कानूनी तौर पर हकदार है, लेकिन आप उसे धोखा देकर या ज़बरदस्ती प्रेशर बनाकर उसका खेत ले लेते हैं तो उसको रॉन्गफुल GAIN कहा जाएगा, यानी कि आपने गलत तरीके से लाभ प्राप्त किया है, क्योंकि आप उस खेत के कानूनी तौर पर हकदार नहीं हैं और आपने उस खेत पर कब्जा कर गैर कानूनी तरीके से लाभ लिया है, तो इसे रॉन्गफुल GAIN कहा जाएगा। तो इस प्रकार हमने रॉन्गफुल GAIN को समझा। आइए अब समझ लेते हैं रॉन्गफुल LOSS को भी। तो इसमें जो है, किसी प्रॉपर्टी का कोई व्यक्ति कानूनी तौर पर हकदार था, लेकिन वह प्रॉपर्टी किसी न किसी तरीके से यानी गैर कानूनी तरीके से उससे छीन ली गई है, तो उसको रॉन्गफुल LOSS कहा जाएगा। इसका एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि मान के चलिए आपके पास एक सोने की चैन है और आप उस सोने की चैन के कानूनी तौर पर हकदार हैं, क्योंकि वह आपने चैन खरीदी थी और उसकी रसीद भी आपके पास है और वह आपके ऑफिस में आपकी टेबल पर रखी हुई है, लेकिन कोई बाहरी व्यक्ति आकर उस सोने की चैन को चुपचाप तरीके से अपने पास रख लेता है, तो इसमें आपको रॉन्गफुल LOSS हुआ है, यानी कि गलत तरीके से हानि हुई है, क्योंकि आप उस चैन के असली हकदार थे, कानूनी तौर पर मालिक थे, लेकिन उसे किसी दूसरे ने धोखे से यानी गलत तरीके से अपने पास रख लिया है, तो इसमें आपको रॉन्गफुल LOSS हुआ है। और हाँ, बात करें तो जिसने चैन ले ली है उस व्यक्ति को रॉन्गफुल GAIN हुआ है, क्योंकि उसने गलत तरीके से किसी दूसरे की प्रॉपर्टी को अपने पास गेन किया है।
तो आईपीसी के सेक्शन 23 में रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस के बारे में बताया गया है। उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो में आपने इन दोनों को बहुत ही सरल व स्पष्ट रूप से समझा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।